प्रोफेसर मुक्तदर, ये अभी बात उठी प्रोपेगेंडा वॉर की, इंफॉर्मेशन वॉर की, मैं चाहता हूँ इस पे थोड़ा आप रोशनी डालें। जो दोनों तरफ से नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश हो रही है, मिस इंफॉर्मेशन दोनों तरफ से, हम सब जानते हैं कि युद्ध की रिपोर्टिंग कैसे होती है। युद्ध की रिपोर्टिंग बेसिकली आप जिस सेना की तरफ से जा रहे होते हैं उसी से फीड की जाती है खबरें। आप ये आम तौर पर आप एम्बेडेड जर्नलिस्ट होते हैं, चाहे इधर के हो चाहे उधर के हो, तो कितनी विश्वसनीय है खबरें दोनों तरफ से आने वाली, कितना भरोसा किया जा सकता है? जी
देखिए, ये लफ्ज से तो आप लोग वाकिफ होंगे, फॉग ऑफ वॉर और ये डिसेप्शन। चंद दिन पहले मैं अर्थशास्त्र पढ़ रहा था जिसमें कौटिल्य भी प्रोपागेंडा और फॉल्स इंफॉर्मेशन फैलाने की बात आज से कई तकरीबन ढाई हज़ार साल पहले लिखी। तो ये हमेशा से होते रहा है, लेकिन अब सोशल मीडिया के वजह से एक किस्म से वो मैग्नीफाई होते जा रहा है। तकरीबन आपके फ़ोन पे आपको मैसेज मिल जाती है। मैं आपको बताता हूँ कि मुझे जो western मीडिया की वॉर की रिपोर्टिंग के बा, बा, बारे में जो शौक हुआ था वो इराक के जंग के वक्त, जिस तरह से अमेरिका के सारे रेस्पेक्टेबल मीडिया, न्यूयॉर्क टाइम्स, ख़ासतौर से अगर आपके सुनने वालों के पास वक्त हो तो जूडिथ मिलर को आप गूगल करें और देखें, इतने झूठे झूठे बातें उसने न्यूयॉर्क टाइम्स में मुसलसल कई सालों तक रिपोर्ट करते रही है। तो अगर न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉशिंगटन पोस्ट जैसे लोग आ, आ, मतलब गवर्नमेंट की पॉलिसीज की तरफ अलाइन करते हुए, वॉशिंगटन पोस्ट आज कहता है कि डेमोक्रेसी डाइज इन डार्कनेस, हाँ वो जब रिपोर्टिंग जब वो कर रहे थे इराक वॉर में, सारी सारी झूठी बातें थी, पब्लिक का ओपिनियन वो स्वे कर रहे थे। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ इसी वॉर प्रोपेगेंडा का। तो ये जो पुतिन बार बार कहते हैं कि मैं डी नाजिफिकेशन कर रहा हूँ इन ईस्टर्न यूक्रेन, उसका यहाँ पे मजाक उड़ाया जाता है कि जेलेंस्की जूइश है तो यूक्रेन कैसा <laughs> नाजी मुल्क हो सकता है। इट इज़ लाइक सेइंग कि अमेरिका में जब बराक ओबामा प्रेसिडेंट है तो अमेरिका में रेसिज्म नहीं था, इस तरह की बात है। अगर आप देखें मैरियोपोल का कवरेज, मैरियोपोल में वो जो स्टील प्लांट जो एक वाहिद सोर्स ऑफ रेजिस्टेंस है, उसमें जो फौज है वो आज़ोव बटालियन है, जिसको अमेरिकन कांग्रेस ने 2017 से मुसलसिल हर साल जब वो एड देते थे यूक्रेन की गवर्नमेंट को, तो उसमें एक लाइन ये होती कि ये एड का फायदा आज़ोव बटालियन को ना हो जो नाजी ग्रुप है। और इसमें सबसे ज़्यादा रोल एक इंडियन अमेरिकन रो खन्ना जो डेमोक्रेट है कैलिफोर्निया से, वो इस पे बहुत ही सख्ती से नज़र रखे हैं और उनके कई स्टेटमेंट्स हैं अजॉव बटालियन। तो अब अजॉव बटालियन वहां पे मारियोपोल में लड़ रहा है। पुतिन कह रहे हैं कि हम ईस्टर्न यूक्रेन को डीनाजिफाई करें, लेकिन अगर किसी भी आप अमेरिकन, वेस्टर्न, यूरोपियन रिपोर्ट्स को पढ़ लें, वो इस बात का जिक्र करते ही नहीं कि अजॉव बटालियन एक नियो नाजी ग्रुप था। और नियो ना, जब फॉक्स चैनल ने ये जेलेंस्की से डायरेक्टली पूछा था कि क्या आपकी ग्रुप्स में नाजी ग्रुप्स, तो जेलेंस्की का जवाब बहुत इंटरेस्टिंग था। उसने जवाब दिया कि they are who they are. ये नहीं कहा कि वो रिफॉर्म हो गए हैं या उनके ख्यालात बदल गए हैं, सिर्फ ये कहा कि हमने जो प्रो नाजी या नियो नाजी ग्रुप्स थे उनको फौज में आ, इस इंक्लूड कर लिया। It's like saying कि हिजबुल्लाह को अब लेबनीज आर्मी में इंक्लूड कर लिया गया, मिलिशियास को। तो ये जब इसका कवरेज होता है, हर एथिकल रिपोर्टर को चाहिए कि कहें कि ये this is a Nazi group जो पुतिन कहता है कि मैं डी नाजीफाई कर रहा हूँ। तो media has become a cheerleading. यहाँ पे मीडिया एक, आप कह सकते हैं कि western मीडिया इस वक्त has gone beyond taking sides. वो एक्चुअली वेस्टर्न गवर्नमेंट्स पे प्रेशर डाल रहे हैं कि वो एंगेज करे रशिया को इन वॉर। अगर आप सीएनएन को देखते हैं या एमएसएनबीसी को, जो सेंटर और सेंटर लेफ्ट की जो मीडिया है खासतौर से अमेरिका में, उससे तो मुझे लगता है कि वो बाइडन पे प्रेशर डाल रहे हैं कि वे और करें। अगर आप सीएन पे जाके रिपोर्ट में सवाल, मतलब रिपोर्टर्स रिपोर्ट करने के बजाय सवाल पूछते रहते हैं कि हम कब तक we are going to watch this, कब तक वेस्टर्न मुल्क we will not provide. वो जब एयर फाइटर्स का जब पोलैंड ने जिक्र किया था कि हम हमारे जेट फाइटर्स दे देंगे यूक्रेन को, तो उस पर इतना प्रेशर मीडिया के तरफ से आया था। तो मुझे लगता है कि media is playing a negative role, ये जंग को एक्सेसरबेट करने का रोल प्ले कर रहा है rather than bringing it down. और उससे जो पब्लिक को रैचेट अप कर रहा है, यूं कहिए कि पब्लिक को रेडिकलाइज कर रहा है in favour of Ukraine and against. मिसाल के तौर पे बार बार कहते हैं कि this is a war between democracy and authoritarianism. अगर आप किसी भी इंडेक्स को जाके देख लें, Ukraine was never a democracy, वो तो क्लेप्टोक्रेसी है, it's a hybrid regime. आप इकोनॉमिस्ट की लिस्टिंग देख लिए या फ्रीडम हाउस, लेकिन बड़े आसानी से American politicians, president, senators Ukraine को आप डेमोक्रेसी कहते हैं और कोई पुशबैक रिपोर्टर्स की तरफ से आता ही नहीं। तो मुझे लग रहा है कि मीडिया is has become, क्योंकि अमेरिका में at least media is driven by profit margin, तो वो उस नैरेटिव की तरफ जाते हैं जिस नैरेटिव से उनको व्यूअरशिप ज्यादा मिलती है और व्यूअरशिप, तो it is public opinion driven media coverage कह सकते हैं। यानी पब्लिक ओपिनियन को शेप करने के बजाय वो पब्लिक ओपिनियन को लेकर अपने नैरेटिव को शेप, शेयर कर रहे हैं।
जी।
और मुझे लगता है कि इसका लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंस बहुत नेगेटिव रहेगा, क्योंकि it could lead to divisions between European मुल्क and between Europe and America, क्योंकि अमेरिका का ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन का मसला है और थोड़ा बहुत गैस प्राइसेस, लेकिन हमको प्रॉफिट्स भी बहुत हो रहे हैं। और फिर <laughs> फिनलैंड से, जर्मनी से hundreds of billions of dollars के वेपन्स के ऑर्डर्स आ रहे हैं अमेरिकन कंपनीज को, तो अमेरिका के लिए ये फाइनेंशियली काफ़ी प्रॉफिटेबल जंग साबित होने वाली है। इसके बाद भी अमेरिका के लिए militarily is going to be very profitable. तो मुझे लगता है कि अगर यूरोपियन मीडिया और यूरोपियन लीडर्स अगर थोड़ा प्रूडेंस का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो सबसे ज़्यादा नुकसान उन्हीं का होगा, उसके बाद रशिया और अमेरिका का। अमेरिका का उतना नुकसान नहीं होगा, अमेरिका के लिए इट्स बेनिफिशियल और इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि America is not going to play a positive role इस मसले में।